हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सभी लोग। तो आज मैं इस video में डिस्कस करूंगा cube root of 3375, 3375 का cube root कितना होगा, 3375 का घनमूल कितना होगा। ठीक है, आप video को सही से समझने के लिए video को अंत तक देखिए और ध्यान से देखिए ताकि आपको सही से समझ में आए। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर इसे हम प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से करेंगे। यहाँ पे हम राइट कर लेंगे 3375। सबसे पहले हम इसे 3 से डिवाइड करना शुरू करेंगे। थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। अगेन 3 से डिवाइड करेंगे, थ्री थ्री जा नाइन, टू रिमेन हो जाएगा, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। अगेन 3 से डिवाइड करेंगे, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। अब ये 3 से डिवाइड नहीं होगा तो 5 से डिवाइड करेंगे, फाइव टू जा टेन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। अगेन 5 से करेंगे, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव वन जा फाइव। तो अब हम जब इसके फैक्टर राइट करेंगे, cube root of 3375 is equal to three into three into three into five into five into five. तो यहाँ पर आप देखोगे कि ट्रिपलेट दो बन रहे हैं, एक 3 का ट्रिपलेट बन रहा है और एक 5 का ट्रिपलेट बन रहा है। ट्रिपलेट बेसिकली 3 नंबरों का समूह होता है। जैसे 3 यहाँ पर 3 बार आया है तो इसको ट्रिपलेट बोलेंगे। तो अगेन हम इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे थ्री इंटू फाइव। देखो ट्रिपलेट में से एक ही बाहर निकालते हैं तो यहाँ से एक 3, यहाँ से एक 5 बाहर निकलेगा और ये हो जाएगा थ्री फाइव जा फिफ्टीन। तो इस प्रकार से जो हमारा cube root हो जाएगा 3375 का वो हो जाएगा 15, यानी कि 3375 का जो घनमूल होगा वो होगा 15।